सबसे पहले तो आप लोगों के चैनल के जरी जो भी हमको देख रहे है मेरा भगवान है सब को दिल से प्रणाम और आप सब को आप सभी सोता गण को हैपी हो ली और यह बहुत खुसी की बात है कि हमारा छोटा भाई जिसका नाम है रितेस पांडे जी बहुत अच्छे है वो और रितेस भाई रितेस कहां है जो भी है मुझे पता चला पिछले साल भी मेरा भाई होली मिलन समारोह रखा था यह दूसरा साल और इस साल भी रखे हैं और हमारा भोजपूरी इंड़स्टी का पूरा परिवार यहां पे आया है मेरा भाई होली मिलन समारोह मना रहा है मुंबई सहर में और हम सब परिवार यहां पे कठा हुए हैं और हम लोग खुसी मना रहे हैं यह हम सब के लिए बहुत हीं बड़ी खुसी के बात है कि मेरा छोटा भाई यह काम कर रहा है कि महँगा लहंगा पहन के गोरी काला चसम लगा के गोरी भीगा के चोली गिराये विजुरी फागुन में लंग परसा रही है कि में इतने कम समय में सब लोग धूम मचा रहा है सारा दुनिया कमर हिला रहा है जो हो रहा है लेकिन इतने कम दिन में मेरे छोटे भाई का एक गाना इतना मिलियन क्रॉस किया सबका रिकॉर्ड तोड़ दिया हम सब के लिए बहुत बड़ी खुसी की बात है कि हमारे भोजपूरी को यहां तक लोग जाना देख रहा है और सुन रहा है अब अब लोगों का दूआ आप लोगों का असिरबाद आप लोगों का प्यार चाहिए बाकी तो हम लोगों को मेहनत करना है और और आगे वढ़ना पावन जी क्रोना को लेकर क्रोना वाइरस जिस तरह से फैला हुआ है अपने देश में क्या लगा है कि हो लिए का इसाफ से आई करोना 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 विमारी किसी को ना हो भाईया किसी दुस्मन को ना हो सब कोई स्वस्त रहे और इस पार होली में ऐसा हम लोग रंग उड़ाएंगे कि करोना उड़ जाएगा तो आप से उससे बचने के लिए आप भी कोई उपाय बताना चाहेंगे कौनों चीज बचावला से बचे इस बार जो होली में रंग उड़ेगा करोना उड़ जाए और और भी बात कहा गया है हम सब लोग कहते हैं एक बिहारी सौपे भारी तो हम पुरवांचल के लोग यूपी बिहार के लोग होली में ऐसा रंग उड़ाएंगे कि करोना हमारे हिंदुस्तान में कहीं बच्पन में जो हम लोग होली खेलते थे कीचड़ फेंक दिया जाता था जो कलर ऐसा लगा दिया जाता था कि छुडाने में बहुत परिशानी होती थी तो इस बार हम सब से यही हम लोग निवेदन करेंगे कि अच्छा कलर लगाईए सब कोई हस के होली मनाईए दिल से होली मनाईए हम सब के तरफ से लगा रहे है कमरिया हिला रही है लौरेंजी के साथ यह बात मैं बता दूँ कि जब पहली बार मेरे मेकप रूम में वो आई हाई हलो इसके बाद वाला जो अंग्रेजी सुनने को मिला ना तो मैं सोचा कि अरे यार मैं सब खोपड़े के उपर से जा रहा है कैसे काम करूंगा लेकिन वो बहुत अच्छी हैं एक पैसा भी मैसूस नहीं हुआ कि हम को अंग्रेजी नहीं आता है वो अंग्रेज हैं लेकिन वो अच्छी हैं कि हम लोग कंफर्ट होके काम किये और बहुत अच्छा लगा उनके साथ काम करके आपने उनको भोषपूरी सिखाया है तो बोशपूरी हाँ मैंने बोला है कि तोंसे एक ठोगाना भोषपूरी में भी करवाई बहुत आगे काम करें यह बिल्कुल किया जाए